हलो फ्रेंड्स, नाइस टू मीट यू तो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं, हमारे कंप्यूटर और लाप्टॉप में हम इंटरनेट के डाटा को केसे सेव कर सकते हैं, जैसे ही हम अपने मुबाइल पॉन को लाप्टॉप से कनेट करते हैं, 20 मिनिट के बाद ही हमार 100% सॉल्व हो जाएगी, वीडियो हैं तक देखिए, और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है, तो प्लीज डू लाइक, सेर और सस्क्राइब, तो चलिए, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर, सबसे पहले आपको यहां पर विंडो की प्रेस करनी है, यहां पर देकर करके, कुछ इस टाइब से, तो यह हो गया हमारा पहला मेटर्ड, अब हम दूसरे मेटर्ड के बारे में देखते हैं, तो सबसे पहले आपको विंडो की प्रेस करनी है, टाइब से आपको माइक्रोफ इस्टोर टाइब करना है, यहां पर आपको ऑप्शन ओन मिलेंग इन सारे option को आपको opt कर देना है यहाँ पर एक dialogue box आएगा इनको close कर देना है आपको then यहाँ पर close कर देना है तो यह हो गया हमारा second method इसे भी हमारे computer में internet है वो save हो जाएगा अब हम तीसरे method के बारे में बात करते है हमारे को फिर से window की press करनी है यहाँ पर type करना है services then enterprise करना है then आपके सामने एक dialogue box आएगा and यहाँ पर आपको search करना है windows update तो सबसे नीचे की type आजाना है then आप देख रहे होंगे यहाँ पर windows update है यहाँ पर इस पर आपको यह running का options हो रहा होगा यहाँ पर then इस पर right click करना है then properties पर जाना है then यहाँ पर आप startup टाइप में देखी manual होगा यहाँ पर आपको disable कर देना है कुछ इस टाइप से then apply and ok यह हो गया हमारा third method इसके दोरा भी हम अपने computer और laptop में internet को save कर सकते हैं then हम अपने fourth method की तरफ बढ़ते हैं fourth method में आपको फिर से window की press करनी है यहाँ पर type करना है setting then आपको update and security पर जाना है then advance option then आपको delivery optimization होगा यहाँ पर जाना है आपको delivery optimization पर delivery optimization में जाने के बाद यहाँ पर आपको option on होगा इस option को आपको ओप कर देना है कुछ इस type से then close तो यह हो गया हमारा fourth method इसे भी हमारा internet save हो जाएगा अगर आपको हमारा यह session अच्छा लगाएं तो please do like, share and subscribe and you have any doubt then comment section is here write now your comment and have a great day